सुंदरवन के जंगल में बहुत से पंछी एक साथ मिलजुल कर रहते थे। टुनटुनी चिड़िया की शादी मोनू कबूतर से हुई थी। मोनू कबूतर काम की तलाश में शहर चला गया। घर पे टुनटुनी चिड़िया और उसकी सास अकेली रह गईं।
अरे ओ टुनटुनी, सारा दिन घर में पड़ी पड़ी आराम करती रहती है, बस किसी तरह से घर का काम खत्म करती है और फिर जाके सो जाती है। मेरा बेटा तो बाहर काम करने के लिए चला गया। तू भी तो सारा दिन आराम करती रहती है, तू भी कोई नौकरी क्यों नहीं ढूंढती? ये आप क्या बोल रही हैं माँ जी, घर के कामों से मुझे फुर्सत कहाँ मिलती है कि मैं कोई बाहर का जाके नौकरी कर सकूं। चल चल, आई बड़ी मुझे सिखाने वाली, घर के कामों से फुर्सत कहाँ मिलती है, सब जानती हूँ मैं तेरी नाटक।
यह सुनकर टुनटुनी चिड़िया रोने लगती है। ऐसे ही उसकी सास उससे घर का सारा काम करवाती और उसे ताने भी मारती। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन टुनटुनी चिड़िया अपनी सहेली से मिलने जाती है।
अरे क्या बात है टुनटुनी, आज तेरी सास ने तुझे घूमने के लिए छुट्टी दे दी? नहीं यार, कहाँ, माँ जी कभी मुझे छोड़ती हैं क्या? मैं घर का सारा काम जल्दी जल्दी खत्म करके बस तुझसे मिलने के लिए आई हूँ, क्योंकि तू उतने दिनों से मुझे बुला रही है। चल वो सब छोड़, और बता घर का क्या हाल है? घर का क्या बताऊँ यार, माँ जी सारा सारा दिन मुझसे काम करवाती रहती है और तो और बोलती है कि जा बाहर जाके कोई नौकरी ढूंढ अपने लिए। अब तू ही बता मैं कहाँ नौकरी ढूंढूं, और तो और घर के कामों से मुझे फुर्सत कहाँ मिल पाती है।
टुनटुनी चिड़िया अपनी सहेली से बात करके वापस घर लौट जाती है और घर का सारा काम ख़त्म कर लेती है। और शाम को जब उसकी सास घूमकर आती है तो।
क्या रे, हर जगह तू मेरी बेइज्जती किए जा रही है कि मैं तुझसे घर का सारा काम करवाती हूँ और नौकरी करने के लिए बोलती हूँ। बहुत चर्बी चढ़ गई है तुझे, रुक अभी तुझे बताती हूँ। माँ जी मैंने कुछ नहीं किया माँ जी, मत मारिए, छोड़ दीजिए माँ जी। जा, इस बार तुझे इतने पे छोड़ रही हूँ, आगे से अगर मेरी बुराई की तो मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं। अब जा, जाके जल्दी से सारे बर्तन साफ कर।
ऐसे ही जैसे तैसे कुछ और दिन बीत जाते हैं। फिर एक दिन
हेलो टुनटुनी चिड़िया, आज हम लोगों को ब्यूटी पार्लर जाना है, तुम तैयार रहना, मैं तुम्हें लेने आऊंगी। ठीक है, मैं तैयार रहूंगी, तुम आराम से आओ।
उसकी सास धूप में बैठ के धूप खा रही होती है।
माँ जी, मुझे कुछ पैसे चाहिए, मैं अपनी सहेली के साथ आज ब्यूटी पार्लर जा रही हूँ, मेरे पास जरा भी पैसे नहीं है। फालतू के खर्चे के लिए मेरे पास पैसे नहीं है, जा यहाँ से चली जा। मैं तुझे बोल रही थी कि जाके नौकरी कर ले तो तुझे बहुत बुरा लगा ना, नहीं है मेरे पास पैसे।
यह सुनकर टुनटुनी रोने लगती है। ऐसे ही कुछ और दिन बीत जाते हैं। एक दिन टुनटुनी की सास अपने घोंसले के पास बैठी रहती है, तभी अचानक वहां पे एक सांप आ जाता है। टुनटुनी उस सांप को देख लेती है और तुरंत उस सांप को वहां से हटाती है और अपनी सास की जान बचाती है। यह देख करके टुनटुनी की सास बहुत खुश होती है और वह रोने लगती है। रोते हुए फिर वह टुनटुनी से कहती है।
बेटी, आज तुमने मेरी जान बचाई है, अगर आज तुम नहीं होती तो वह सांप मुझे काट लेता और मैं मर जाती। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बेटी। मैंने हमेशा तुमको डांटा है, पर आज के बाद मैं तुम्हें कभी कुछ नहीं कहूँगी। यह लो घर की चाबी, आज से तुम इस घर की मालकिन हो, तुम्हें जो मन करे जैसे मन करे वैसे करो।